नीचे देगे रेड बटन से सब्सक्राइब कीजे कैरियर ग्यान को और बाद में बैल आइकन दबाए हमारी लैटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो हिंदुस्तान जॉप्स में निव जाई है इसको देख लेते हैं अमीन कानून गो वे साहयक बंदोबस्ट पदिकारी अनुबंद पर बाहल के जाएंगे इसमें ये भी दिखाया गया है कि राजस्वी भाग में होगी 12,000 पदोपर बाहली और आगे इसमें बताया गया है कि इन में से 8-10,000 तक अमीन, 1100 कानून गो और 650 साहयक बंदोबस्ट पदादिकारी होंगे और उसके बाद यहां पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कि 31 जुलाई तक बन जाएगी नियमावली रोजगार मिलेगा जुलाई तक बनेगी नियमावली अगस्ट तक विग्यापन जारी होगा दिसम्बर तक होगी बाहली मार्च में सर्वे का काम करेंगे 15 अगस्ट के पहले सभी परकंडों में ओनलाइन म्यूटेशन का लगसे 36 अंचलों में सर्वे का काम मार्च 2019 तक हो जाएगा पूरा तो आई ये इस पूरी नियूज को पढ़ लेते हैं दोस्तो 31 जुलाई तक बन जाएगी नियमावली परदान सचीव बरजेश महरोतरा ने कहाए कि 31 जुलाई तक बाहली की नियमावली बन जाएगी अगस्त में विग्यापन और दिसंबर 2018 तक अनुबंद पर बाहली की परकिरिया पूरी हो जाएगी चैनित कर्मियों को मार्च 2019 तक परशिक्षन दिलाकर सर्वे में लगा दिया जाएगा 36 अंचलों में सर्वे का काम मार्च 2019 तक तो राज्ये के सभी अंचलों में सर्वे का काम 2021 से 2022 तक कर लिया जाएगा बैटक में निदेशक जैसिंग वै विरेंदर कुमार मिस्र विशेश सचीव परविन कुमार जा सहीत अन्य अधिकारी मोजूद थे राजस विभाग में इस साल के अन तक लगबग 12,000 पदो पर बहाली होगी इन में 8 से 10,000 तक अमीन, 1100 कानून गो और 650 सायक बंदोबस्त पदादिकारी होंगे डिप्लोमा धारी सिविल इंजीनिरों का अमीन, सिविल में ही डिप्लोमा की डिगरी और 3 से 5 साल तक के अनुभव वाले को कानून गो और बीटे कुत्रिन सिविल इंजीनिरों को सायक बंदोबस्त पदादिकारी के रूप में अनुबंद पर बाल किया जाएगा इन पदों पर बाली के साथ ही विभाग की अन्य योजनाव की राजसो एवं भूमी सुधार मंत्री राम नारायन मंडल ने गुरुआर को सर्वे परिशिक्सन संस्तान सास्ती नगर में समिक्सा की मंत्री ने कहा कि NDA सरकार की परात्मिक्ता भूमी विवाद को कम करना है इसके लिए चरणबत तरीके से काम हो रहा है ओनलाइन दाखिल खारिजगा काम जारी है भूमी विवाद कम करने के लिए अनुबंद पर बड़े पैमाने पर बाहली की जा रही है बाहली से सर्वेक्सन का काम निर्दारित समय पर किया जा सकेगा इन पदों के अलावा विभाग में कनियवे सायक अवियंता के पदों पर भी बाहली होगी मंतरी ने कहा कि 15 अगस्त के पहले सूबे के सबी 534 परकंडों में उनलाइन म्यूटेशन सुरू करने का लगसे है अभी जमाबंदी पंजी अपडेट नहीं होने के कारण उनलाइन म्यूटेशन में समस्या हो रही है इसका समादान जल्दी हो जाएगा सहरसा के सहरी अंचल में 1 दिसंबर 2017 से उनलाइन म्यूटेशन सुरू है पर अब तक एक भी दाखिल कारिज नहीं हुआ है यहीं चिंता का विसे है ओपरेशन भूमी दखल दानी की समिक्सा के दोरान पाया गया है कि अभी 41,000 दखल दिलाने का मामला बचा हुआ है मंतरी ने अपर समारताओं को कहा है कि सभी मामलों में अविलम दखल दिलाए साथ ही नए मामले भी चीनित करें अंचल अधिकारी वे थाना परबारी की हर सनिवार को होने वाली बैटक में ऐसे मामलों को परमुकता से निबटाया जाए अभियान बेस्त्रा में वास भूमी के चेन का अधिकार रहतो हुए भूमी हीनों को देने पर विचार हुआ है तो दोस्तो जल्दी आप इस स्कूटमेंट पर अपलाई कर सकोगे जल्दी इसका विज्ञापन जारी होने वाला है तो दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें ज्यादा से ज्यादा सेर करें